हलो बच्चों हम क्लास 3rd की SST का 4th chapter रीट कर रहे थे इस्ते पिछले वीडियो में हमने हमारी country इंडिया के बारे में रीट किया और हमने कुछ physical division के बारे में रीट किया जिसमें हमने Great Himalayas, Northern Plains और Desert of Thar के बारे में रीट किया आज हम इसका remaining part रीट करेंगे The Plato यानि पठार A Plato is that land which is higher than the plane surrounding it पठार वे भूमी होती है जो कि उसके चारो और के मेदानी भागों से उची होती है यानि कि मेदानी भाग से जो उचे होते हैं नहीं वो पहाड होते हैं वो क्या कहलाते हैं वो पठार कहलाते हैं In South of India there is a Plato called the Deccan Plato बारत के दक्षिन में एक पठार है जिसे दक्षिन के पठार के रूप में भी जाना जाता है It land here is hard and rocky यहां की जमीन कठोर और पत्रीली होती है It covers a large part of our country यह हमारे दीश के एक बड़े से हिसे को कवर करता है Some areas in this plateau are covered with thick forest इस पठार के कुछ हिसे गने जंगलों के द्वारा कवर किये होए हैं The rivers here are small यहां की जो नदियां होती है वो बहुत छोटी होती है Some of the famous rivers are नर्बदा, कृष्णा, कावेरी, गोदावरी, तापी and महानदी कुछ प्रसिद नदियां जैसे नर्बदा, कृष्णा, कावेरी, गोदावरी, तापी और महानदी है कि इस भाग में बहती है The Plato reason is rich in minerals पठारी शेत्र खनीज में rich है, यानि संब्रद है Therefore, many mines are located here इस कारण से इस शेत्र में कहीं खदाने पाई जाती है Thick forest area have many tribes living in them गने जंगलों वाले इलाकों में कहीं जन जातिया रहती है Garts अब हम घाट के बारे में पढ़ेंगे The eastern and western garts are low mountains on the two sides of the Deccan Plateau पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट Deccan पठार के दक्कन के पठार के दोनों और कम उच्चाई के पहाड है As the Deccan Plateau sloped down from west to east The river here all flow into the Bay of Bengal X-Capt, Narbda and Tapi Deccan के पठार का दलान पश्चिम से पूर्वी की ओर होने के कारण Narbda और Tapi नदी को छोड़ कर यहां की सभी नदियां बंगाल की खाडी में गिरती है The land here is hard, rocky and uneven यहां की जो भूमी है वो केसी है समान, कठिन और पत्रीली है As there are coastal areas, the cost have plenty of rains and have a moderate climate यहां जैसा की यह तटिये शेत्र है तो तटो में भरपूर बारिश होती है और यहां की जो जलवाई होती है, वो केसी होती है मद्यम प्रकार की जलवाई होती है Islands, इसके बाद हम Island यानि द्वीप समों के बारे में रीट करेंगे There are many islands in the water bodies surrounding our country हमारे देश के आसपास के जलनिकायों में कई द्वीप समों है In islands is a piece of land surrounded by water on all the sides एक द्वीप क्या होता है, एक द्वीप भूमी का वर टुकड़ा होता है जो कि चारो तरफ से पानी से गिरा हुआ होता है जो कि चारो तरफ से पानी से गिरा हुआ होता है उसे क्या बोलते हैं हम उसे द्वीप समों कहते है अंडमान औन निकबार आइलींड इन दे बै ओफ बंगाल औन लक्ष दीप इन दे अरेबियन सी are a group of आइलेंड बंगाल की खाडी में अंडमान अन निकबार दीप समुए और अरब सागर में लक्ष दीपों का एक समुस्तित है यह परिटकों के लिए बहुत प्रसिद स्थान है The Indian Peninsula यानि कि हम भारतिय प्राइदीप के बारे में रीट करेंगे The Indian Peninsula lies in the southern part of India भारतिय प्राइदीप भारत के दक्षिनी भाग में स्थित है A piece of land jutting out in the sea surrounded by water on three sides and land on one side is turned as a peninsula समुंदर में एक टुकड़ा जो कि तीनों और से पानी से गिरा होता है और उसकी एक तरफ की भूमी को क्या कहते हैं जो तीनों और से पानी से गिरा होता है और उसकी one side land को यानि एक तरफ की भूमी को क्या कहते हैं एक तरफ की भूमी को कहते हैं प्राइद्वीप की रूप में जाना जाता है जो भारतिय प्राइद्वीप है उसके दक्षिनी भाग के अंदर तो क्या है इंद महासागर पश्शी में भाग में Arabian Sea और पूर्वी भाग में Bay of Bengal है भारतिय उप्राइद्वीप के दक्षिनी पार्ट में Indian Ocean यानि की हिंद महासागर Bay of Bengal इस्ट में और Arabian Sea वेस्ट में गिरा हुआ है क्लाइमेट अब हम इंडिया के क्लाइमेट के बारे में रीड करेंगे जिस प्रकार एक भारत की जो एक भूमी है उस भूमी का जो सतह है वो भी सेम नहीं है उसी प्रकार जो भारत का जो क्लाइमेट है वो अलग-अलग पार्ट में अलग-अलग वहां की जलवाई होती है उत्तर दिशा में क्या होता है गर्मी के टाइम पर बहुत गर्मी पड़ती है और सर्दी के टाइम पर बहुत सर्दी पड़ती है इन कोस्टल एरिया यानि की तटवरती इलाकों का क्लाइमेट केसा होता है वहां की जलवाईू केसी होती है नै तो जादा गर्म जलवाईू होती है और नहीं जादा थंडी जलवाईू होती है बल्कि केसी होती वहां की जलवायू नमी लिये होती है In South the climate is generally hot और South का climate, दक्षिन भारत का climate केसा होता है, जलवायू केसी होती है Hot होती, सामाने ते है, गर्म होती है The climate in the mountains is cold throughout the year As most of high peaks of mountains remain covered with snow And mountains केसे होते है, साल भर तक जो परवतों पर क्या होती है ठंड रहती है, और जो ज़्यादा उच्चाई की जो पहाड़ियां होती है वो किस से cover होती है, बर्फ के द्वारा cover होती है यानि कि यहां हमने देखा कि जो इंडिया का climate है अलग-अलग जगह पर वहां की जैसे भूमी सत्य अलग-अलग है उसी प्रकार इंडिया क्या इंडिया की जलवायू भी हर पार्ट की अलग-अलग है तो इस topic से हमारा lesson 4 complete होता है इस lesson में हमने इंडिया के बारे में read किया कि इंडिया क्या है इंडिया हमारे country है जो कि 7th largest country है पूरे word की और population में second number पर है ये इंडिया की country word में इसके बाद हमने इसके physical division के बारे में learn किये